YouTube का यह एक नया अपडेट आया है जो कि क्रिएटर्स के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। आज हम इसी के बारे में बात करेंगे। YouTube अन्य उपयोगकर्ताओं की सामग्री को उनके वीडियो में शामिल करने का एक और तरीका शॉर्ट क्रिएटर दे रहा है। आज से कंपनी ने ग्रीन स्क्रीन को रोल आउट करना शुरू कर दिया है। यह एक ऐसी सुविधा जो आपको अपने मूल शॉर्ट के लिए पृष्ठभूमि के रूप में एक योग्य YouTube VOD या शॉर्ट के 60 सेकंड तक उपयोग करने की अनुमति देती है। ग्रीन स्क्रीन आपको नमूना क्लिप से वीडियो और ऑडियो दोनों का उपयोग करने की अनुमति देती है। यदि आप नहीं चाहते अन्य लोग आपके लंबे फॉर्म को शामिल करें उनके शॉर्ट्स में फुटेज, आप YouTube स्टूडियो के माध्यम से ग्रीन स्क्रीन शेयरिंग से ऑप्ट आउट कर सकते हैं। अन्यथा हर बार जब कोई उपयोगकर्ता किसी की सामग्री का नमूना लेता है तो आपको शॉर्ट्स प्लेयर में मूल वीडियो का लिंक दिखाई देगा।
YouTube ने ग्रीन स्क्रीन को iOS के लिए रोल आउट करना शुरू कर दिया है, जिसमें एंड्रॉयड बाद की तारीख में अनुसरण करेगा। आप शॉर्ट्स ऐप में पाए जाने वाले थ्री डॉट्स मेन्यू के जरिए इस फीचर को एक्सेस कर सकते हैं। ग्रीन स्क्रीन का रोलआउट पिछले महीने पेश किए गए कट फंक्शनलिटी YouTube की घोषणा के बाद हुआ है। वह सुविधा रचनाकारों को एक योग्य लघु या YouTube वीडियो से अपनी क्लिप में पाँच सेकंड तक की फुटेज जोड़ने की अनुमति देती है। रीमिक्सिंग ने टिकटॉक की सफलता में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, इसलिए YouTube को शॉर्ट्स उपयोगकर्ताओं को समान टूल प्रदान करने के लिए काम करते हुए देखना कोई आश्चर्य की बात नहीं है।